हलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि अगर आपके Android मुवाइल फोन में आपका मुवाइल फोन देखे इस तरीके से अगर यह जो फिलिकरिंग करने लग जाता है यह देख सकते आपकी मैं जैसे टच कर रहा हूँ तो यह आपने फिलिकर कर लेते हैं देखिए दोस्तों इसके गया ना कुछ solution में आपको बताता हूँ आपको सबसे पहले तो अपने mobile phone को एक बार restart कर लेना है अगर restart नहीं कर सकते तो आपको अपने mobile phone को एक बार पर software update आपको जो भी आपके पास phone है उसके अंदर आपको मिल जाएगा तो आपको अपने mobile phone का जो software होता है उसे update कर लेना है अगर आपके पास किसी दूसरी company का mobile phone है तो देखिए दोस्तों मैं आपको बीच में एक जानकर ये भी दे देता हूँ कि मैं दिखा देता हूँ कि मे आपको एक काम और करना है कि अगर इन दो तरीकों से भी अगर आपकी प्रॉडम सोल नहीं होती है तो आपको एक बार अपने mobile phone को factory reset करके देख लेना है ठीक है factory reset करने के लिए mobile phone का setting पेज ओपन कर देना है setting पेज में आपको नीचे system पे select करना है और यहाँ पर आपको mobile phone में जितना भी data होगा वो delete हो जाएगा ठीक है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है factory reset करने से पहले ठीक है तो दोस्तों मेरे बताय हुए इन सभी तरीकों से आपकी यह इस तरीकी के screen जो flickering करने लगती है तो इस तरीकी की problem आपके phone में solve हो जाएगी अगर दोस्तों य मेरे बताय हुए इन सभी तरीकों से बी आपकी problem इस तरीकी की solve नहीं होती है तो आपको करना क्य है अपने mobile phone के हैना service center में आपको चले जाना है जो भी आपका mobile phone का service center है वहां पर आपको चले जाना आपना phone वहांपे आपको दिखा देना है जिससे की आपकी problem करूँगा तो देखें री स्टार्ट का बटन भी यहां पर जो है फलिक्रिंग- temporada की वजłby क्वजे से जल्डी से दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं इसे जल्डी से टाप कर लेता हूं यहां तो देखें यहां पर यह जो है यह इस तरह की से बारवर प्रॉडम आ रही ना तो आपको restart करने में थोड़ी सी दिक्कत लगेगी तो देखें मैं इसे जो दुबारा से इसे यहां पर जो है इसे करने की कोशिश करता हूँ restart ठीक है और देखते हैं मैं आपको दिखाता हूं कि restart करने से ठीक होता है कि नहीं होता है वैसे थीक हो जाना चाहिए तो देखें यहां पर जैसी restart को option आगा मैं यहां पर फोन को एक बार restart कर लूँगा तो देखें मैंने बटन दबा दिया है और देखें restart हमारा फोन जो होने लग गया है अब यहाँ पर हम थोड़ा सा wait करते हैं देखते हैं कि हमारा phone यहाँ पर restart होने के बाद यह इस तरीकी की जो flickering की problem है इस्क्रीन जो ठीक से काम नहीं कर रही है यह ठीक होती है कि नहीं होती है problem ठीक है तो हमारा phone यह देखिए दुबारा से automatic switch on होने लग गया अब यहाँ पर थोड़ा सा और wait कर लेते हैं देखिए दोस्तों मेरा phone restart होने में थोड़ा सा समय ले रहा है तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा wait करने में आपको आगे वीडियो continue करके दिखाता हूँ तो देखिए दोस्तों हमारा phone जो restart हो चुका है अब मैं अपने mobile phone का यहाँ पर screen lock एंटर कर देता हूँ तो मैंने screen lock एंटर कर दिया अब देखिए यहाँ पर मैं इसे right click करूँगा तो हमारा phone जो ओपन हो जाएगा अब यहाँ पर कुछ ही second में हमारे mobile phone के application यहाँ पर दिखाई देने लगेंगे यह loading complete कुछ ही second में हो जाता है और यहाँ पर हम देखिए दुबारा सी कि हमारा phone जो पहले जो flickering कर रहा था वो problem यहाँ पर solve होती के लिए होती है दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने जो है यहाँ पर अपने phone को restart कर लिया है तो यहाँ पर जो है थोड़ा साइ समय ले रहा था और देखिए हमारा phone जो है यहाँ पर restart हो चुगा ओपन हो चुगा है अगर restart करने से भी यह problem solve नहीं होती तो आपको एक बार जो अपने mobile phone को restart करने के बाद phone का software update कर लेना है और mobile phone को reset करके देख लेना है ठीक है और अगर तब भी problem यह solve नहीं होती है तो आपको अपने mobile phone के service center चले जाना है यह मैंने आपको सारे process आपको बता दिया है इन सभी का आपको use एक बार करके देख लेना है ठीक है और अगर आपकी पास कोई दूसरा तरीका है इन तरीकों के अलावा तो आप उस दूसरे तरीके के उस दूसरे तरीके को भी use कर सकते है जो भी आपकी पास solution है इसका ठीक है ना